चंडीगढ़ में संस्कार भारती पंजाब की दो दिवसीय आवासीय साधारण सभा का आयोजन किया गया, जिसमें पंजाब प्रांत और चंडीगढ़ से लगभग 35 कार्यकर्ताओं ने भाग लिया। परंपरा के अनुसार पहले दिन ध्येय गीत के साथ सभा का आरंभ हुआ, जिसके बाद उत्तर क्षेत्र प्रमुख संस्कार भारती नवीन शर्मा, कार्यकारी अध्यक्ष अनिल तिवारी, महामंत्री दीपक मखीजा की अध्यक्षता में सत्र शुरू हुआ, जिसमें संगठन के उद्देश्य, कार्यशैली, कार्यकर्ताओं की अपेक्षाओं पर गहन चर्चा की गई। जिसके बाद रात को एक सांस्कृतिक संध्या का आयोजन भी किया गया, जिसमें देसी रंगमंच ने नाटकीय प्रस्तुति दी और आए हुए कलाकारों ने गीत, कविता और जागो से समा बांधा। सभा के दूसरे दिन संरक्षक सुदेश शर्मा की अध्यक्षता में ध्येय गीत के बाद विभिन्न इकाइयों से आए कार्यकर्ताओं ने साल भर किए गए कार्यक्रमों का लेखा जोखा दिया और आगामी योजना बताई, जिसके उपरांत बाद दोपहर प्रांत की पुरानी इकाई भंग कर नई इकाई का गठन किया गया, जिसमें सुदेश शर्मा, अनिल तिवारी और जगमोहन कंवल को पंजाब प्रांत का संरक्षक बनाया गया। डॉक्टर सुखी बराड़ को अध्यक्ष, दीपक मखीजा को महामंत्री, सुभाष भोगल को उपाध्यक्ष, गौरव पाठक को सह महामंत्री, राजेश अत्रे को कोषाध्यक्ष, गुरविंदर सिंह को प्रचार प्रसार प्रमुख, रजनी बजाज को मातृशक्ति प्रमुख, डॉक्टर बबीता जैन को साहित्य कला संयोजक, आर डी कैले को संगीत कला संयोजक और कपिल शर्मा को सह संगीत कला संयोजक बनाया गया। वंदे मातरम के साथ साधारण सभा का समापन किया गया।